आज का हमारा राग है प्लस वन के तीन राग हम कर चुके हैं, भैरवी, जौनपुरी, भीमपलासी और चौथा जो राग है प्लस वन के प्लस वन में वह Rag Bihag. चार राग हैं, अंतिम ये राग है बिहाग, मैं आपको करवा रहा हूँ। RPS PGT के बच्चे सभी ध्यान देंगे। दोहे से हम आरंभ कर रहे हैं क्योंकि हमने सभी रागों के दोहे के से ही आरंभ किया है, क्योंकि दोहे से राग का ज्ञान, राग का बोध सरलता से हो जाता है। तो Rag Bihag का दोहा है, गानी गानी संवाद, गानी संवाद बनाए कर, बनाए कर, गानी संवाद बनाए, बनाए कर, चढ़ते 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 हृदय हृदय चढ़ते हृदय त्याग, चढ़ते हृदय को, को त्याग, त्याग। गानी संवाद बनाए कर चढ़ते हृदय को त्याग। रात्रि रात्रि दूसरे, रात्रि दूसरे प्रहर में, प्रहर में, में गावत, गावत, गावत Rag Bihag, गावत Rag Bihag. देखिए बहुत सरल ये दोहा है, गानी संवाद बनाए कर। इनकी इस राग में गा और नी जो है वादी संवादी है। चढ़ते हृदय त्याग, चढ़ते यानी कि आरोह में हृदय को त्याग करके, छोड़ करके, रात्रि के दूसरे पहर में गावत Rag Bihag, और Rag Bihag को गाया बजाया जाता है। अब पहले जो चीज आती है, मेजर पॉइंट हम करेंगे पहले थाट। राग का पहला मुख्य होता है कि थाट की उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो वो है थाट। इस राग का थाट है बिलावल, बिलावल। बिलावल थाट की विशेषता यह है कि बिलावल थाट प्रथम थाट माना जाता है, इसमें सभी स्वर शुद्ध होते हैं। थाट आपको करवाए थे, उसी के अंतर्गत आता है बिलावल थाट, दस थाट में, लेकिन जिसमें सभी स्वर शुद्ध हो, बिलावल थाट। उसके बाद में आता है इसका वादी स्वर। क्या आता है? वादी स्वर। वादी स्वर इसका है गा, इसको गंधार बोलते हैं, गंधार। और संवादी जो स्वर है संवादी स्वर है इसका नी। क्या है? नी यानी कि निषाद। नी शाद, ये संस्कृत में प्राचीन नाम है स्वरों के, निषाद। अब आगे आता है आपका, इसमें वर्जित स्वर क्या है? वर्जित स्वर, वर्जित स्वर इसमें है रेधा, रे धा आरोह में, इसमें है आरोह में, आरोह में रेधा स्वर वर्जित है। फिर आती इसकी जाति, जाति सिंपल सी, जब आरोह में रेधा यानी कि दो स्वर वर्जित है तो जाति बनी ओड़व संपूर्ण, क्योंकि अवरों में सात स्वर लग रहे हैं। फिर आते हैं विकृत स्वर, विकृत स्वर, विकृत स्वर में आता है इसका विवादी स्वर के नाते वैसे प्रयोग किया जाता है ये विकृत स्वर। वैसे इसमें सभी स्वर शुद्ध हैं, लेकिन अवरों में मा तीव्र का प्रयोग किया जाता है। अवरों में मा तीव्र विवादी स्वर के नाते, ये हम परिचय में लिख देंगे या बताएँगे आपको। उसके बाद में आता है इसका दिन, गायन, गायन समय। गायन समय जैसे हमने पढ़ा था अभी दोहे में, गायन समय रात्रि का, का दूसरा प्रहर। ठीक है, अब हम इसके परिचय को पढ़ते हैं। ये हमने लिखा है थाट बिलावल वादी स्वर गा, संवादी स्वर नी, वर्जित स्वर रेधा, आरोह में जाति ओड़ो ओड़ो, विकृत स्वर अवरोह में माँ, विवादी स्वर के नाते, और गायन समय, वैसे सभी स्वर इसमें शुद्ध प्रयोग किए जाते हैं। और गायन समय, गायन समय रात्रि का दूसरा पहर। अब इसका परिचय हम पढ़ते हैं। देखिए, Rag Bihag बिलावल थाट से उत्पन्न होता है। इसमें गंधार गा वादी स्वर तथा संवादी स्वर जो है निषाद, निषाद नी संवादी स्वर है। इस राग में आरोह में रेदा स्वर वर्जित और अवरोह में सभी स्वर सातों स्वर प्रयोग किए जाते हैं, इसलिए इस राग की जाति ओडो संपूर्ण मानी जाती है। इस राग में तीव्र मध्यम विवादी स्वर के रूप में प्रयोग किया जाता है, लेकिन आजकल, आजकल इसका प्रयोग अधिक हो गया है, इसलिए लोग इसे कल्याण थाट का राग मानते हैं। इसी वजह से पुराने गायक इसमें तीव्र मध्यम का प्रयोग नहीं करते थे।
पंडित भातखंडे ने कहा कि ये एक रात्रिकालीन राग है, अतः इसमें तीव्र मध्यम का प्रयोग उचित है। फिर आती है विशेषताएँ। Rag Bihag एक गंभीर प्रकृति का राग है। इस राग में बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल, ध्रुपद, धमार आदि गाए बजाए जाते हैं। इस राग में सा गा पा नी, सा गा पा नी स्वरों पर न्यास किया जाता है, ठहराव किया जाता है। इस राग के संप्रकृतिक राग यमन कल्याण को भी मानते हैं, मारू बिहाग को भी मानते हैं, शंकरा और बिलावल। विशेष तो है शंकरा और राग बिलावल। उसके बाद इसका चलन अधिकतर मंद्र सप्तक व मध्य सप्तक में होता है। आरोह अवरोह मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। आरोह है इसका, आरोह जैसे दोहे में लिखा है चढ़ते रिदम, चढ़ते हृदय को त्याग, आरोह में लिखा हुआ है तो उसी को हम करेंगे। तो इसका चलन जो है मंद्र सप्तक की नीचे ही है इस राग का भी, मंद्र सप्तक की नहीं है। नी सा ग मा, नी सा गा मा पा नी, ये तार सप्तक का सा, नी सा गा मा पा नी सा। अवरोह लिखेंगे, अवरोह है सा नी धा पा मा ग रे सा, सातों स्वर लगेंगे। लेकिन अवरोह में तीव्र मा का प्रयोग करते हैं, कभी कभी विवादी स्वर के नाते हम कर लेते हैं। सा नी धा पा मा ग रे सा, नी सा गा मा पा नी सा, सा नी धा पा मा ग रे सा। पकड़, पकड़ तो है स्वर समूह जिसे राग की पहचान। पकड़ हम लिखेंगे नी नी सा गा मा पा, नी सा गा मा, नी सा गा गा मा पा पा, नी सा गा मा पा गा मा गा गा मा गा रे सा, गा मा गा रे सा, नी सा गा मा पा गा मा गा रे सा, ये इसकी पकड़ हो गई। नी सा गा मा पा गा मा गा रे सा, ये इसकी मुख्य स्वर संगति है, मुख्य स्वर समूह है। इसका एक विशेषता एक सुन लीजिए, इसमें इसमें हमेशा जो तीव्र मा का प्रयोग है वो पा के साथ है, पा की संगति में, पा की संगति में इसका साथ इसका प्रयोग किया जाता है, तीव्र मा का प्रयोग। संप्रकृतिक राग की बात करें तो पहले हम बता चुके यमन कल्याण मारू बिहाग, लेकिन मूल जो उसकी संप्रकृति का है वो है बिलावल बिलावल और राग संकरा। राग संकरा। इस राग की और विशेषता बात की जाए तो इसमें नी जो शब्द है, नी जो स्वर है, उसको निषाद कहते हैं। तो नी स्वर पर, नी नी स्वर पर ठहराव, नी स्वर पर ठहराव अति सुंदर व मधुर मधुर लगता है, मधुर लगता है, मधुर लगता है। और नी पे ठहराव करने से राग निखर उठता है, सुंदर लगता है और भी इसमें निखार आ जाता है, इसमें आकर्षण पैदा हो जाता है नी स्वर के ठहराव करने पर। ये था आपका Rag Bihag. गानी संवाद बनाए कर चढ़ते हृदय को त्याग, रात्रि दूसरे पहर में गावत Rag Bihag. That Bilawal, वादी स्वर गा, संवादी स्वर नी, वर्जित स्वर रेधा आरोह में, जाति ओढ़ो ओढ़ो, विकृत स्वर अवरोह में माँ स्वर विवादी स्वर के नाते, वैसे सभी स्वर इसमें शुद्ध लगते हैं क्योंकि बिलावल थाट। गायन समय रात्रि का दूसरा पहर। ये लाइन आप स्पष्ट लिखेंगे कि इसमें वादी स्वर, सॉरी स्वर जो है सभी शुद्ध लगते हैं, लेकिन विवादी स्वर के नाते मातिवर का प्रयोग किया जाता है। आरोह में इसका आरोह है निशा गामा पा निशा। अच्छा, जैसे हमने मेजर पॉइंट लिखी उसके बाद आएगा राग परिचय, जैसे बीच में आपको पढ़ाया था, उसके बाद विशेषताएं, फिर आएगा आरोह अवरोह और फिर प्रकरण। इस तरह से आपको कंप्लीट यह राग करना है। धन्यवाद।